पिछले चार दिन से आसमान ऐसे बरस रहा था, मानो उसमें कई सुराख हो गए हों। शहर की कच्ची बस्तियाँ तो क्या, पक्की सड़कें भी पानी से लबालब भर गई थीं। दुपहिया वाहन और छोटी कारें जहाँ पूरी तरह पानी में डूब गई थी, वहीं बस और ट्रक आधे आधे पानी में डूबे हुए थे। नौकरी पेशा लोग अघोषित अवकाश पर हैं तो बच्चे अब इस छुट्टी से तंग आ चुके हैं। वो तो घर में कैद हो गए हैं। बार बार आसमान की ओर ताक रहे हैं और सोच रहे हैं कि ये पानी बरसना आखिर कब बंद होगा। पानी बरस रहा है तो सब कुछ बंद है, न दूध की सप्लाई है, न सब्ज़ी की। उच्च और मध्यम वर्ग को तो इस बंदी से बहुत अधिक असर नहीं हुआ। इतना ज़रूर हुआ कि चार दिन से वही आलू, प्याज और दालें खाकर वो ऊब ज़रूर गए थे। लेकिन एक तबका ऐसा भी था जो रोज कुआँ खोद कर पानी पीता, और ये वो लोग थे जो दिहाड़ी मजदूरी कर रोज की कमाई करते और उसी से उनका चूल्हा जलता। झुग्गी झोपड़ियों में रहते और किसी तरह गुजारा करते। लेकिन इस बारिश ने तो इन झुग्गियों को पूरी तरह तबाह कर दिया था। जगह जगह इन झुग्गियों से बिखरा हुआ सामान तैर रहा था। यहाँ के निवासियों ने किसी तरह सुरक्षित जगहों पर जाकर शरण ली थी। ऐसी भयानक स्थिति को भांप कर दो दिन बाद सरकारी मशीनरी भी जंग धो पोंछ कर सक्रिय हुई। तब तक बच्चे तो बच्चे, बड़े भी भूख से बिलबिलाने लगे थे। इन्हीं में एक परिवार था विनायक का। चार वर्ष पहले उड़ीसा के कालाहांडी क्षेत्र से परिवार सहित शहर चला आया। परिवार में उसकी बीवी और तीन बच्चे थे, जिनकी उम्र में एक डेढ़ साल का अंतर रहा होगा। सबसे बड़ा बेटा आठ वर्ष का, दूसरी बेटी सात वर्ष की और छोटा बेटा जो उस वक्त गोद में था, आज पाँच वर्ष का हो गया है। कुपोषण और कमज़ोरी के चलते डेढ़ दो वर्ष की उम्र तक तो वो ज़मीन पर पैर भी न टिका पाया था, लेकिन अब तो ऐसा दौड़ता कि माँ पकड़ भी नहीं पाती थी। विनायक के परिवार ने गाँव से ही इतनी गरीबी और भुखमरी देखी थी कि दो दिन के फाके से उन पर कोई असर न पड़ा। चार दिन बाद जब धीरे धीरे पानी उतरना आरंभ हुआ तो लोगों ने अपने अपने घरों की ओर लौटना आरंभ किया। झुग्गियाँ तो सारी मलबे में तब्दील हो चुकी थीं, लेकिन मलबे के उस ढेर में अभी भी घरों की कुछ निशानियाँ बाकी थीं। परिवार के सभी लोग मिलजुल कर मलबे के उस दलदल में जीवन चलाने योग्य निशानियाँ ढूंढ रहे थे। कौन सामान किसका है इससे कोई लेना देना नहीं, जो जिसके हाथ लग गया उसका हो गया। विनायक और उसकी घरवाली भी कुछ टूटे फूटे बर्तन, कीचड़ से सने कपड़े, टूटी फूटी चारपाइयाँ आदि बटोर लाने में सफल हुए।
धीरे धीरे पानी और सूखा तो उसी स्थान पर एक बार फिर झुग्गियाँ बस गईं। जीवन आबाद हो चला। एक दो दिन सरकार ने भी खबर ली। कुछ ब्रेड और बिस्किट खिलाकर भूखों की भूख मिटाने का प्रयास किया। भोजन के इन पैकेटों पर लोग चील की मानिंद झपट पड़ते। एक ही पैकेट के लिए कई लोगों के बीच छीना झपटी होती और अंत में जिसके हाथ वो पैकेट लग जाता, वही भाग्यशाली सिद्ध होता। विनायक को अपनी तो चिंता नहीं थी, लेकिन बच्चों को भूख से बिलबिलाते देख उसका हृदय फट पड़ता। उनके लिए किसी तरह अब तक खाने का इंतज़ाम कर रहा था। बच्चों का पेट भरने के बाद जो बच जाता, उससे दोनों प्राणी अपनी भूख मिटा लेते। फ्री का खाना और उसके लिए इतनी चिल्लपों मचते देख कुछ स्थानीय छुटभइयों ने भी अपनी दुकान सजा ली। पंक्तिबद्ध हो खाना लेने की उनकी योजना से सबको थोड़ा बहुत तो मिल ही जाता, लेकिन उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा इनकी जेबों में भी जाता रहा। कुल मिलाकर इन दिनों मेले का सा माहौल रहा बस्ती में। मुफ़्त में खाना बटना खत्म हुआ तो मेला भी खत्म हुआ। सभी लोग एक बार फिर से रोजी रोटी की तलाश में जुट गए। इस बार की बारिश से नुकसान भी बहुत हुआ और बाज़ार में अधिक काम भी उपलब्ध नहीं था। बस्ती में रहने वाले कुछ लोग आड़तियों के यहाँ मजदूरी करते थे तो कुछ वहीं बड़ी इमारतें बनाने वाले ठेकेदारों के साथ थे। लेकिन बारिश की अधिकता से बिल्डिंग बनाने का काम तो ठप पड़ गया था। इसके तो तभी दोबारा शुरू होने के आसार थे जब कुछ दिनों तक लगातार धूप रहती। इन इमारतों में काम करने वाले मजदूर आजकल रोजी की तलाश में इधर उधर भटक रहे थे। विनायक भी इन्हीं में शामिल था। कभी कहीं दिहाड़ी की तलाश में भटकता तो कभी कहीं। कहीं कुछ घंटों का काम मिल जाता तो कहीं पूरे दिन का काम भी होता। कभी ऐसा भी होता कि पूरे दिन कोई काम ही न मिलता। चूल्हा जलाने की प्रतीक्षा में विनायक की पत्नी उसकी राह ताकती। अब तो वो उसके चेहरे से पहचानने लगी थी कि काम मिला है या नहीं। खाना नहीं मिलता तो बच्चे रोते। विनायक भी झीकता, उसकी घरवाली भी। बच्चों को मार पड़ती। बाद में दोनों पछताते कि आखिर बच्चों की गलती क्या थी। लेकिन सब जानते समझते हुए भी यह हर तीसरे दिन का तमाशा बन चुका था। नुक्कड़ का लाला भी अब उधार नहीं देता। अभी तो विनायक पहले का उधार भी चुकता न कर पाया था। महीने का राशन लाला से बंधा होता था, जिसका भुगतान विनायक अगले महीने में ही करता था। लेकिन अब बेरोजगारी के चलते लाला भी कोई जोखिम उठाने को तैयार न था। बस्ती की ही कुछ महिलाएँ कूड़ा बीनने का काम करती थी। विनायक की घरवाली भी बच्चों को घर पर छोड़ यही काम करने लगी। कभी कभी तो कूड़े में उसे बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें मिल जाती। उसे आश्चर्य होता, ये अमीर लोग ऐसी मूल्यवान और ज़रूरत की चीज़ों को ऐसे ही कूड़े में कैसे फेंक देते हैं? उसे क्या पता था कि जो सामग्री उसके जैसे लोगों के लिए बहुमूल्य थी, वही इन बड़े घरों में रहने वालों के लिए फेंकने का सामान थी। विनायक की घरवाली घर से बाहर निकलती तो बच्चों के लिए एक जून के भोजन का इंतज़ाम तो हो ही जाता। लेकिन स्थिति तब खराब होती जिस दिन विनायक को तो सारे दिन काम न मिलता।
और उसकी घरवाली कमा कर लाती। पुरुष का यह अहम बिल्कुल भी बर्दाश्त न कर पाता कि उसकी पत्नी घर के सभी प्राणियों के साथ साथ उसके पेट भरने की भी व्यवस्था कर रही है। अब बच्चे तो बच जाते, लेकिन इसी झुंझलाहट में विनायक अपनी घरवाली को बुरी तरह पीट डालता। उसकी घरवाली को भी ईश्वर ने न जाने कितनी सहन शक्ति दी थी कि चुपचाप मार खा लेती, लेकिन चू तक न करती। रात में रुई की तरह धुनी गई विनायक की घरवाली सुबह उठते ही ऐसे काम पर लग जाती जैसे रात कुछ हुआ ही ना हो। ऐसे ही महीना दो महीना बीत गया। मौसम भी अब ठीक हो चला था और बाज़ार में भी तेज़ी आने लगी थी। पड़ोसी रामदीन ने विनायक को अनाज के एक आड़ती के यहाँ काम दिलवा दिया। आड़ती के कई गोदाम थे। शहर में कई स्थानों पर उसका काम फैला हुआ था। अनाज एक गोदाम से दूसरे गोदाम ले जाने और दूसरी जगह सप्लाई के लिए उसको मजदूरों की निरंतर आवश्यकता रहती। पहले पहल सेठ के गोदाम में भरे अनाज को देखकर विनायक की आँखें चुंधिया गईं। उसके लिए तो ये भंडार सोने चांदी के भंडार से भी अधिक बेशकीमती था। अनाज के इन विशाल गोदामों को देखकर अनायास ही उसे दाने दाने को तरसते बस्ती के लोग याद आ गए। विनायक की इच्छा अब सबसे पहले अपनी घरवाली का काम छुड़ाने की हुई। जब से दो पैसे कमाने लगी है, दिमाग सातवें आसमान पर है। मेम साहब समझने लगी है अपने आप को।